नमस्कार आज हमारे साथ हैं 2018 वर्ष के शांती सुरो भटनागा पुरुसकार से सम्मानित प्रफेसर नितिन सकसेना ये पुरुसकार गड़ित के छित्र में complexity थोरी पर उनके दोरा किये गया कार हित्व मिला है वर्तमान में ये IRT कांटपूर के computer science विभाग से जुड़े हुए हैं तो आईए बात करते हैं प्रोफेसर नितिन सकसेना से नमस्ते सर सबसे पहले बढ़ाई आपको ये पुरुसकार पाने के लिए और हम चाहते हैं कि आप हुमारे श्रोताओं को अपनी रिसर्च बारे में कुछ बताईए बिल्कुल नमस्ते मेरा जो रिसर्च है बीजगनित जटिलता सिध्धान्त में जिसका इंगलिश होती है अलजेब्रा है complexity theory तो जटिलता का मतलब ये है कि जो आपके जो तो खासतोर से इस मेरे वर्क में polynomials का बहुत इस्तमाल है polynomials का मतलब हिंदी में होता है भहुपद कोई polynomial कितना मुश्किल है या कितना सरल है इसको हम समझने की कोशिश करते हैं उसको circuit के form में लिखे तो कोई polynomial को आप लीजिए और उसको एक circuit होता है उसके form में लिखे और वो circuit कितना बड़ा होगा अगर बड़ा होगा तो मतलब polynomial मुश्किल है अगर छोटा होगा तो polynomial सरल है और इसका मतलब सीधा होता है समय से कि आपको अगर वो polynomial को अगर आपको compute करना है तो अगर circuit बड़ा होगा तो जादा समय लेगा जादा संसाधन उसमें लगेंगे अगर circuit छोटा होगा तो कम समय लेगा उसमें संसाधन कम खर्चोंगे यह problem वैसे तो अपने आप में अमूर्थ है मतलब abstract problem है लेकिन इसका इस्तमाल practice में भी होता है especially इसका इस्तमाल होता है cryptography में, internet security में computers में जब data को जब आप store करते हैं उसका इस्तमाल खरते हैं तो उसमें जो trutia होती है उसमें सुधार करने में मतलब error correction में इसका use होता है कई सारे problems, algebraic होती है उनके लिए algorithm जो बनाना होता है algebraic algorithms उसमें इसका इस्तमाल होता है हमारे जो computational resources होते है मतलब गड़ना करने के जो संसाधन है उनको हमें कोशिश तो यह होती है प्रत्नी यह होता है कि हम संसाधनों को कम करें मतलब समय को कम करें problem solve करने के लिए और जितना वो space खर्च करता है जितना for example आपकी hard disk सर अब हम जानना चाहेंगे कि आप गड़त को एक विशय के रूप में कैसे देखते हैं और हमारे जीवन में गड़त का क्या महतु है यह गड़त बहुत ही पुराना विशय है और जब से human beings intelligent हुए है तब से ही यह खड़त बनना शुरू हो गया था in fact सबसे पहले लोगों ने गिनना ही से सीखा था numbers कि उनके सामने अगर बहुत सारे objects हैं तो कितनी objects हैं वो zero है या एक है या दो है या तीन है तो numbers सबसे पहले शुरू हुए थे एक तरह से human intelligence का वो part हैं logic का भी part हैं तो गड़ित बहुत पुराना है और हमारे देश में खासतार से गड़ित में हजारों सालों पहले भी काफी नई नई चीजे का विशकार हुआ था नई ने concepts का विशकार हुआ था जो फिर दूसरे जो बहार के तुनिया में फिर फैली उसका फिर आगे इस्तमाल हुआ विज्ञान में तो आप देखेंगे कि विज्ञान में मतलब science में अभिज्ञांतरिकी में मतलब engineering में computers में, smartphones में, उनके software में, उनके hardware में internet में हर जगे जो उनका जो मूलबूट, जो सैधानतिक तौर पर जो चीजें हैं वो सारी गड़ित पर ही based हैं क्योंकि इन सभी चीजों में कहीं न कहीं algorithm का इस्तमाल होता है और जो algorithm होता है वो actually गड़ित से ही आता है उसका अविशकार करने में और उसका अध्यन करने में दोनों में ही गड़ित का इस्तमाल होता है और in fact programming जो होती है programming में भी गड़ित का अच्छा होना आपका जरूरी है अगर आप गड़ित में अच्छे नहीं है तो programming में भी आपको दिक्कते आएंगी क्योंकि उसके लिए गड़ित या लॉजिक में स्ट्रॉंग होना अविश्यक है सर थोड़ा साफ हमें complexity theory के बारे में भी बताएं सरल भासा में समझाएं कि यह होती क्या है और कैसे काम करती है complexity theory मतलब जटिलता सिध्धान्त वो computer science का area है जहां पर कि जो practical problems होती है जिनको आप रोजमर्रा के जीवन में जिनका इस्तमाल होता है उनको computer के द्वारा आपको करना है हल जो algorithm जो अप धूनेंगे वो algorithm उस problem को कितना जल्दी हल करेगा या कितना देर से हल करेगा तो क्या ऐसे algorithms हैं जो आपके जो practical problem है उसको computers में जल्दी से कर सकें solve कम से कम संसाधन कौपियो करते हुए इसको जब हम mathematically करते हैं studies question को तो हम चटिल्टा सिधान के द्वारा उसको करते हैं वो area है तो उधारन के तौर पर अगर आप लेजे sudoku आपको sudoku solve करना है मान लीजे कि आपका sudoku जो आप करना है solve वो 4 भाई 4 का है आसान है तो उसको आपने हाथ से कर लिया हल फिर जब वो 8 भाई 8 का हो जाएगा तो थोड़ा सा और मुश्किल हो जाएगा या बहुत मुश्किल हो जाएगा आपके लिए हाथ से करना तो उसको आप कंप्यूटर की मदद से करने की कोशिश करेंगे फिर suppose करिए कि वो और भी मुश्किल हो गया 16 भाई 16 का हो गया square, sudoku का तो उस समय पर वो उतना मुश्किल हो जाएगा कि आपके लिए हाथ से करना भी मुश्किल होगा और कंप्यूटर की मदद से भी करना मुश्किल होगा तब आपको कोई बहुती clever algorithm ढूणना पढ़ेगा उसके लिए और फिर उसको आपको कंप्यूटर में implement करना पढ़ेगा फिर कंप्यूटर की मदद से आप को सकते हैं उसको solve कर लें लेकिन ये कितना ये जो मुश्किल है ये किस तरह से बढ़ रही है अगर 16 भाई 4 से 8 भाई 8 से 16 भाई 16 तक पहुचने में किस तरह से बढ़ रही है और आगे अगर आप और बढ़ते हैं तो वो किस तरह से बढ़ेगी बिल्कुल सर गड़त का महा तो इस आधनिक युक में किसी से छुपा हुआ नहीं है आगे हम आप से ये जाना चाहेंगे कि बच्चों की गड़त में रुची कैसे उत्पन की जाए दरसल ऐसा देखा गया है कि बच्चे जनरली गड़त विशेशे तो दूर भागते हैं तो इस पर आपका क्या सुझा हो है सबसे पहले बच्चे पढ़ना शुरू करते हैं अंग खड़त मतलब अरिथमेटिक फिर उसके बाद नेक्स क्लास में उनको पढ़ाते हैं जयामीती उसके साथ ही उनको शुरू कराते हैं बीच खड़त, कैलकुलस यूजली स्कूल्स में ये जो चीज़े जिस तरह से सिखाते हैं वो बहुती अमूर्त होती हैं मतलब अबस्ट्रैक्ट होती हैं ये concepts जो होते हैं, abstract होते हैं तो इसलिए जादा तर बच्चों को इसमें मज़ा नहीं आता है या उनको समझ भी भी नहीं आता है कि क्या हो रहा है, इसक्या उशक्ता क्या है तो कुछ हद तक तो ये परिशानी रहेगी, इसको पूरी तरह से solve करना मुश्किल है लेकिन अगर teachers ये कोशिश करें कि इन अमूर्थ चीजों को किस तरह से practice में इस्तमाल होना है अगर ये सिखाने की कोशिश करें, ये बोलने की चाहिए कि ये सब चीज़े abstract हैं आप abstract concepts का examples भी ने, examples का मतलब है कि आप किस तरह से ये in practice मतलब अनुप्रयोग इसका क्या होता है, इसका उधारन क्या होता है और उधारनों में भी सबसे पहले आप सरल उधारन परवर शुरू करें तो जो बच्चों का interest मैट्स में खतम हो गया है ये नहीं हैं, वो लोग शायद इसमें interested हो गड़ित को सीखने और सिखाने का श्रेष्ट तरीका है सरल उधारन और अनुप्रयोग के द्वारा समझाना अब जैसे अगर आप ये बच्चों को समझाने की कोशिश करें कि उनके फोन से जो communication होता है बैंक के साथ या उनके फोन से जो communication होता है Google या Gmail के साथ वो सारा internet security जो उसमें इस्तमाल होती है गड़ित पे ही आधारित है और खासतोर से बीजगड़ित और संक्या सिद्धान का उसमें इस्तमाल होता है इतनी ज्यानवर्दक बाते हमसे करने के लिए और अपना बहुमूल समय हमको देने के लिए धन्यवाद